सुबह 10 बजे से लेके 11 बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज इनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, इनका नाम तो नहीं बताया है इन्होंने, पर इनकी आईडी है एम आई और के नाम से। 8 मार्च उन्नीस सौ बानवे, बारह बज के तीस मिनट सुबह में, मतलब दोपहर, और नालंदा बिहार। इस आधार पर आपकी कुंडली बनती है मिथुन लग्न की। लग्न के अधिपति, अब एक बात बताता हूं, मैं ये जो चीजें करता हूं कभी-कभी कार्यक्रम में आपने देखे होंगे कुछ उल्टा बोल देता हूं या छोड़ देता हूं, उस पर ध्यान ना देना। लग्न के अधिपति बुध जन्म कुंडली में नीच के होकर के बैठे हैं, पर केंद्र में बैठे हैं, ये अच्छी बात होगी। पर लग्न के अधिपति नीच के होकर के बैठे और यहाँ का अधिपति जो गुरु है वो देखिए बिजनेस, नौकरी और व्यवसाय में से व्यवसाय कराता हुआ ज्यादा दिख रहा है। पर सरकारी क्षेत्रों में प्राइवेट नौकरी ना करे व्यक्ति तो या तो अपना खुद का काम या तो फिर सरकारी नौकरी, ये दो चीजें, क्योंकि नवमांश कुंडली में सूर्य जो है वो चतुर्थ स्थान में बैठे देखे जा रहे हैं और जन्म कुंडली में वो सप्तम भाव के अधिपति होते हैं। आप कुंडली को थोड़ा सा ऐसे समझना, लग्न के अधिपति चतुर, अपने भाव से चौथे दसवें के संबंध में गए हैं, ये ठीक तो होता है लेकिन वो नीच के ठीक नहीं होता, पर नीच के होकर के बैठे हैं। यहाँ के अधिपति व्यवसाय कराते हुए या सरकारी नौकरी कराते हुए देखे जा रहे हैं। चंद्रमा मेष राशि का अधिपति मंगल जो है वो उससे केंद्र में चंद्रमा को देख रहा है, मतलब राशि का अधिपति अगर राशि को देख रहा है लेकिन अष्टम भाव में उच्च का हुआ है, व्यक्ति को कई बार परेशानी में भी डालने को ये उद्वेलित कर देता है। अपने प्रभावों को विकसित करना है, मन को शांत रखना होगा, क्योंकि आपकी कुंडली में जो वस्तुतः चंद्रमा जो बैठे हैं वो अश्विनी नक्षत्र के बैठे हैं, कंफ्यूजन से भी व्यक्ति को युक्त कर देते हैं। हालाँकि व्यक्ति दारोमदार से संपन्न है, उसके ऊपर कई सारी आ, जो चीजें होती हैं, एक होता है जैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा मिल जाती है, ये बात भी देखने को मिला। और अभी वो उसी दौर से आप गुजर रहे हो जहाँ आपको कई लोगों को संतुष्ट और खुश भी करना होता है, या कई लोगों के बाह्य प्रभाव में आकर के आपको अपने खुद के निर्णय बदलने पड़ते हैं, ये बात दिखती है। जन्म कुंडली में पिता भाव में बुध नीच के हुए हैं तो पिता के साथ संबंध कमजोर। यहाँ का अधिपति त्रिक भाव में बैठा है तो कई बार पिता तो बहुत अच्छे होते हैं पर फिर भी बनती नहीं है। माता भाव का अधिपति बुध उसे देख रहा है पर नीच का हुआ है, माता का कारक मंगल से प्रभावित है, माता के साथ भी संबंध थोड़े से ऊपर नीचे आगे पीछे कमजोरी से भरे ही होते हैं। यहाँ पे कई बार बहस और घर में कलह का वातावरण भी विकसित होते देखा जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि लग्न में और केंद्र में जरा गौर करिए तो राहु का प्रभाव चंद्रमा के ऊपर, मंगल का प्रभाव चंद्रमा के ऊपर, शनि का प्रभाव बुध के ऊपर। तो ये जो स्थिति बन रही है, राहु का प्रभाव गुरु के ऊपर, ये चीजें जो हैं वो कुंडली को कई बार नीचे ले जाती हैं या कुंडली में बल को कमजोरी से युक्त कर देती हैं, क्योंकि राहु लग्न को देख रहा है तो सबसे पहले तो आपको कंफ्यूज करेगा।
और प्रत्येक काम में रोकने का आड़ा और अड़ंगा डालने का काम करे। लग्नेश नीच के हो गया, उनका नीच भंग हो जाता तो बड़ा आनंद आता, पर वो हो नहीं रहा। आप हो धार्मिक क्योंकि गुरु भाग्य भाव को देख रहे हैं, यहाँ सूर्य बैठे हैं, छोटे भाई बहनों के साथ कई बार संबंध अच्छे तो होते हैं, पर कई बार वो भी आपका लाभ ले लेते हैं, या कई बार जब उनको लाभ आपसे मिलना चाहिए या आपसे उनको लाभ मिलना चाहिए, वो स्थिति तालमेल नहीं, उसमें भी कंफ्यूजन ही है कहीं ना कहीं, ये बात बनती है। अब दूसरी बात बता दूं तो मंगल उच्च का हुआ है और शुक्र और शनि यहां बैठे हैं। शनि, मंगल और शुक्र एक साथ बैठे होने के कारण जरा गौर करिए तो पिता भाव और जन्म कुंडली में दाम्पत्य का भाव, सप्तम स्थान के अधिपति इस भाव से नवम पंचम के संबंध में, ये ठीक है। विवाह विलंब का खतरा जरूर होगा क्योंकि वहां राहु बैठे हैं और राहु से सप्तमेश गुरु देखे जा रहे हैं। राहु की नवी दृष्टि है ना जी यहां पे, यानी कि सप्तम भाव में खुद राहु बैठकर इस भाव को कमजोर भी कर रहे हैं। धनु के राहु कई बार कमजोर परिणाम देते हैं, लेकिन इस भाव का अधिपति भी वापस घूम करके इसको देख रहा है, विवाह का सुख है पर विलंब से, ये बात है। दूसरी बात जरा गौर करिए तो शुक्र को समझिए। शुक्र जो है वो अष्टम भाव में बैठे हैं तो व्यक्ति का स्वास्थ्य भी कई बार अनुकूल नहीं होता है, प्रतिकूलताएं देखी जाती हैं। आयु बहुत अच्छी है, आयु तो भरपूर है, लेकिन कई बार स्वास्थ्य से संबंधित समस्या, आलस्य की अधिकता हो जाए, व्यक्ति कई बार समाज में उस तरीके का प्रभावकारी प्रयास नहीं कर पाता है या उसको लोग समझ नहीं पाते हैं, उसके बारे में प्रायः कई बार गलत धारणाएं विकसित हो जाती हैं, क्योंकि आप खुद ही अपने पास नहीं हो, आप खुद ही जो है वो नीच की राशि में बैठ गए हो। कार्मिक है व्यक्ति, खुद के बल पर कुछ करना चाहता है पर वो भी हो नहीं पाता क्योंकि दशम स्थान में नीच का ग्रह बैठ जाता है। ये बात बनती है। सूर्य जो है वो जन्म कुंडली में जरा विचार करिए तो वो बैठे तो हैं पर शत्रु के घर में बैठे हैं, लेकिन अच्छी बात है कि चलो उसके पीछे कम से कम एक आगे बुध और पीछे शुक्र बैठे हैं, तो एक, एक उनको एक अच्छी बात मिलते देखी जा रही है, क्योंकि ये पराक्रम भाव के अधिपति हैं, तो गुरु और सूर्य एक दूसरे को देख रहे हैं, तो व्यक्ति कम से कम नैतिक तत्वों से युक्त है, वो नैतिकता का पालन करेगा, कभी भी निंदनीय कृत्य नहीं करेगा। जिद्दी हो सकता है, हठी हो सकता है, गुस्सैल हो सकता है, उसमें ऊर्जा और व्यग्रता की स्थिति है, मन बड़ा अस्थिर सा है, क्योंकि चंद्रमा के ऊपर मंगल का प्रभाव है और लग्नेश के ऊपर शनि का प्रभाव है। लग्नेश के ऊपर शनि की दृष्टि है ना जी, और गुरु जो है वो सूर्य को देख रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति जो होता है वो कई बार मुंहफट हो जाता है, बोल देता है बहुत ज्यादा, क्योंकि गुरु के ऊपर गुरु का प्रभाव चंद्रमा पे भी तो है। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति जो होता है वो बिल्कुल सौम्य स्वभाव का नहीं रह जाता है, वो चाहता है कि सब अच्छा हो पर होता नहीं है। दशा किसकी चली? चंद्रमा की। होते कौन है ये? तो जन्म कुंडली के द्वितीय भाव के अधिपति लाभ भाव में बैठे हैं। धन की स्थिति कमजो-, कमजोर नहीं है, क्योंकि गुरु जो हैं वो अपने उच्च की राशि को भोग करके बाहर निकले हैं।
पर वक्री हैं, यानी कि कुछ परिणाम इनका यहां का भी रहेगा तो व्यक्ति जो है वो मुंहफट है, कुछ भी बोल देता है पट्ट से और सामने वाले को लग जाता है दुख, और इस वजह से उसके दुश्मन प्राय बनते जाते हैं। घर परिवार में वातावरण कई बार कमजोर बन जाता है। व्यक्ति मन का गंदा नहीं है, ऐसा इसलिए क्योंकि चंद्रमा के ऊपर मंगल का और गुरु का दोनों का प्रभाव है, और दूसरी बात उस पर राहु का भी प्रभाव, तो कंफ्यूजन भी कभी ना कभी बनती है। विवाह के बारे में आपने पूछा है, दाम्पत्य में विलंब योग देख रहा हूं। यहां पे जरा देखिएगा, गुरु अकेले बैठे हैं, यहां के अधिपति शुक्र जो है वो नीच के हो रहे हैं, यहां ये थोड़ी कमजोरी है, तो ऐसी स्थिति में विवाह मिलाकर के ही करना चाहिए। और आप उन्नीस सौ बानवे को हो, विवाह करने के लिए तत्पर हो जाओ, क्योंकि द्वितीय भाव के अधिपति एक्टिव होते हैं तो विवाह कराते हैं, संबंध आने की स्थिति बन रही है। पर द्वितीय भाव के अधिपति चंद्रमा के ऊपर, गौर करिए, द्वितीय भाव के अधिपति चंद्रमा का भी, चंद्रमा के ऊपर राहु का भी प्रभाव है और गुरु का भी प्रभाव है। राशि आपकी बनती है जन्म कुंडली में मेष राशि, और इस आधार पर गुरु का जो गोचर है आपकी राशि से एकादशस्थ जा रहा है, तो ठीक है, खराब नहीं है, विवाह की स्थिति अभी भी बन रही है, तो प्रयास कर लो। विवाह के लिए कोई मेष राशि का अगर जातक मिल जाए, कोई जातक जो है वो अगर मकर मकर राशि या मकर लग्न का मिल जाए, कोई इसके आधार पर तुला लग्न या तुला राशि का मिल जाए, या कर्क कर्क लग्न या कर्क राशि का मिल जाए, तो बहुत अच्छी बात होगी। विवाह के लिए दिशा अगर बनाना चाहते हो तो वायव्य कोण की तरफ चले जाओ। वायव्य कोण मतलब पश्चिम और उत्तर के कोण पर ये कुछ चीजें बनती हैं। दाम्पत्य आपका विलंब से है, उसमें कुंडली मिलाकर के ही करना होगा, क्योंकि जन्म कुंडली के पंचम भाव में प्रेम कम है। आपने गौर नहीं किया, प्रेम आपको लोगों से कम मिला है। ऐसा क्यों? क्योंकि जन्म कुंडली के पंचम भाव, जहां से प्रेम और लाड का विचार किया जाता है, पिता से प्रेम, पत्नी से प्रेम, पिता से प्रेम, पुत्र से प्रेम, हर तरीके का जो प्रेम है वो अष्टम में जाकर के बैठा है, तो कमजोर। और जन्म कुंडली के चतुर्थ स्थान के अधिपति उसे देख रहे हैं तो देर से देंगे, क्योंकि चतुर्थस्थ चतुर्थ भाव के अधिपति बुध नीच के हो गए, यानी कि चल अचल संपत्ति, घर परिवार का सुख, माता पिता का सुख, संपूर्ण जो सुख है वो थोड़ा कम है। बात यहां है, यहां पंचम भाव में विषदोष बना, यहां चतुर्थ भाव के अधिपति शुक्र नीच के हो गए अष्टम में, यह ठीक नहीं है। तो पेट का रोग, चमड़े से संबंधित समस्या, स्किन से संबंधित समस्याएं भी होती हैं, नाभि का क्षेत्र प्रभावित होता है, रक्त से संबंधित समस्याएं भी, भी बनती देखी जाती हैं। और यहां पे गुरु अकेले, यह ठीक नहीं है। तो देर से विवाह हो, कट पिट जाए, ऐसा लगेगा कि अब संबंध आ जाए, पर कई बार होता नहीं है। और व्यक्ति कई बार जो है वो जिससे करना चाहता है वो प्रेम संबंधों में पड़ तो जाता है, पर वो सफल नहीं होता है, ये बात भी है। तो ऐसी स्थिति में विवाह करने के लिए आपको सबसे पहले तो माता-पिता के साथ संबंध विकसित करने होंगे, ताकि उनका आशीर्वाद जब भी विवाह हो वो मिल सके। और आप जितनी जल्दी हो सके ये कार्यक्रम देखने के बाद मुझे तुरंत संपर्क करो, आपके लिए उपाय मैं भेजवा दूंगा या मैं आपसे खुद बात कर दूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।